हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल apna ghar advice में। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें। आप जो ये प्लान देख रहे हैं काफ़ी अच्छा, काफ़ी बेहतर प्लान है। यहाँ पर फुल डिटेल्स बताया जाएगा प्लान का, इसलिए वीडियो को स्किप नहीं करें। देखिए यहाँ पर को आप डायमेंशन पे स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें जब तक आप पूरा वीडियो नहीं देखिएगा आपको आगे प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है, क्योंकि घर रोज़ नहीं बनता। अगर आपको प्लान बनवाना है तो दिए गए नंबर पर ज़रूर कॉन्टैक्ट करें जो डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया हुआ है। चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल जितना ग्रोथ होगा आपके लिए उतना ही बेनिफिट होगा। चैनल अगर जितने सब्सक्राइबर ग्रोथ होते हैं तो मैं आपको ऑन रिकॉर्ड बोल रहा हूँ कि आपका कमेंट सेक्शन में जो रिक्वायरमेंट आएगा वो प्लान आपको बन के यूट्यूब पर मिलेगा। तो इसलिए चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। ये जो प्लान है 6 बेडरूम है, काफ़ी अच्छा प्लान है, देखने में ही समझ में आ रहा है, काफ़ी बेहतर है। ज़्यादा जगह नहीं इसमें यूज़ की गई है, लेकिन हम आपको लंबाई चौड़ाई टोटल बताएंगे। पहले चलते हैं प्लान के अंदर में। अंदर में जैसे आते हैं तो ये आपका एंट्रेंस है। एंट्रेंस है तो एंट्रेंस पर लैंडिंग नज़र आ रही है, सीढ़ी की लैंडिंग। यहाँ से आप सीधे स्टेयर से छत की तरफ जाते हैं और इसी के नीचे से आपको अंदर आने का रास्ता है घर में। और दूसरा रास्ता है गेस्ट रूम में जाने का, जो यहाँ पर बेडरूम करके गेस्ट रूम है। तो हम लोग जैसे गेस्ट रूम में आते हैं तो पहले आपको हम लैंडिंग का साइज़ बता देते हैं कि कितना सीढ़ी का जो एरिया हमने पकड़ा है वो कितना, ये 7 फीट है, इनफ साइज़ है। तो 7 फीट है, तो अगर आपको इसको और थोड़ा बड़ा करना है तो इस, इस लैंडिंग को 3.5 है, ये 3.5 की आराम से इसके नीचे से आ सकते हैं। फिर हम लोग यहीं से दूसरा रास्ता आता है गेस्ट रूम में। गेस्ट रूम का साइज़ यहाँ पर साफ आपको दिख रहा है, 14 फीट 1 इंच और 16 फीट 5 इंच। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं, दूसरा रास्ता यहाँ पर घर में आता है गेस्ट रूम से, और यहाँ पर बेडरूम है। हम आपको बेडरूम का डिटेल्स बताएंगे अंतिम में, पहले रूम ये बाथरूम का डिटेल अंतिम में बताएंगे। पहले आप टोटल बेडरूम क्लियर कर लीजिए। चलिए आते हैं, यहाँ से आते हैं दूसरे बेडरूम में। दूसरा बेडरूम का साइज 14 फीट 1 इंच बाई 14 फीट 1 इंच का है, क्लियर है। उसका डोर विंडोज़ का टोटल साइज़ बताया जाएगा, क्या साइज़ है नहीं है, टोटल चीज़ें। आगे बढ़ते हैं, आते हैं, ये लिविंग हॉल है, तो लिविंग हॉल हम आपको क्लियर करते हैं। लिविंग हॉल का साइज़ क्या है, यहाँ से यहाँ तक 11 फीट 5 इंच है, इनफ साइज़ है। और यहाँ से लिविंग हॉल आपको काउंट यहाँ से होगा, यहाँ से यहाँ तक 20 फीट 4 इंच है, काफ़ी अच्छा साइज़ है। आते हैं इस बेडरूम में। इस बेडरूम का जो साइज़ हम आपको बता रहे हैं, ये, ये इस बेडरूम में, इस बेडरूम का जो साइज़ है 12 फीट एक तरफ है, दूसरी तरफ भी ये 12 फीट है, जो आपको साफ नज़र यहाँ से भी आ रहा है। बारह इंटू बारह का ये बेडरूम है। चलिए चौथे बेडरूम में चलते हैं। तो यहाँ जैसे हम फोर्थ नंबर बेडरूम में आते हैं तो ये 12 फीट है और ये हिस्सा 14 फीट का, यानी बारह इंटू चौदह का ये वाला बेडरूम है। फिर हम लोग आगे आते हैं, आगे आने पर पांचवें बेडरूम में आते हैं तो ये भी बारह इंटू बारह में बना हुआ बेडरूम है। किचन आपको साफ नज़र आ रहा है, 11 फीट 5 इंच बाई 8 फीट इंच, काफ़ी अच्छा साइज़ है किचन का, यानी किचन का जो कहते हैं साइज़ काफ़ी बेहतर साइज़ है किचन का, तो यहाँ पर साइज़ पर काफ़ी फोकस किया गया है।
आते हैं इस तरफ जो यहाँ देखते हैं चौदह फीट एक इंच बाई बारह फीट का ये वाला बेडरूम है। तो टोटल आपका बेडरूम क्लियर है। हम आपको इसकी लंबाई चौड़ाई बताएंगे, उससे पहले हम आपको इस बाथरूम का साइज़ बता देते हैं। ये बाथरूम जो आप देख रहे हैं ये बाथरूम आपको चार फीट का है और यहाँ से यहाँ तक छः फीट एक इंच का है। फिर हम लोग आते हैं इस बाथरूम में पाँच फीट का और यहाँ से यहाँ तक चार फीट का अटैच वाला। एक कॉमन बाथरूम जो है वो बड़ा देखने में ही लग रहा है जो चार फीट का है और यहाँ से यहाँ तक दस फीट दो इंच का है। काफ़ी बेहतर साइज़ है। और लंबाई चौड़ाई हम आपको बताते हैं, ये चालीस फीट है और यहाँ से यहाँ तक ये पैंतालीस फीट है, यानी कि चालीस इंटू पैंतालीस में ये प्लान टोटल डिटेल बनाएगा। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। और दूसरा चीज़, सबसे बड़ी चीज़ है कि इसको डिटेलिंग को जाने प्लान किस तरह से वर्क कर रहा है, क्या है नहीं है। यानी टोटल 1800 स्क्वायर फीट में बना हुआ ये प्लान है। चालीस इंटू पैंतालीस में 1800 स्क्वायर फीट का बना प्लान है। आपको दूसरी चीज़ और बता रहे हैं कि जो वाल आप देख रहे हैं, आउटर वाल जो 10 इंच की है, तो आप हमेशा एक चीज़ का ख्याल रखें कि आउटर वाल को 10 इंच ही रखें। उससे होता क्या कि अगर 5 इंच की वाल है तो आपको किन किन दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा हम आपको बता रहे हैं। जैसे कि बारिश बरसात के टाइम में एक पानी का जो फोर्स वाल पे पड़ता है तो कहीं ना कहीं से रिसाव पानी में अगर प्लास्टर करने में आपको डीले हो रहा है कुछ भी, तो वो आपको घर के अंदर आ जाता है। पहला पॉइंट ये है। दूसरा चीज़ है कि हीटनेस जो होती है, गर्मी, वो काफ़ी ज़्यादा लगती है वैसे घर में, और साउंड इशू भी काफ़ी होता है। साउंड बाहर से आने वाला साउंड काफ़ी आसानी से अंदर आ जाता है, और धूप, गर्मी, बरसात, इन सब चीज़ों से जो आपका वेदर होता है उन सब चीज़ों का भी ध्यान रखना पड़ता है। तो आप समझ गए, दस इंच की वाला अंदर पार्टीशन टोटल पाँच इंच यूज़ किया गया है। और दूसरी चीज़ हम आपको बता दे रहे हैं कि यहाँ पर जितनी विंडोज़ हमने पाँच फीट की यूज़ की है, बाथरूम किचन में आप तीन फीट रख सकते हैं, चार फीट रख सकते हैं। टोटल विंडोज़ यहाँ पर पाँच फीट की यूज़ की गई है। तो काफ़ी बेहतर, काफ़ी अच्छा प्लान है। इसलिए कह रहे हैं कि चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया, थैंक यू, धन्यवाद।